साउथ इंडिया में देख सकते हैं एक ऐसी खेती जिसको बलब की जरूत होती है लाइट की जरूत होती है देख सकते हैं मैं आपको लाइट दिखाने की कोशिज कर रहा हूं एक ऐसी खेती जिसको रोशनी की जरूत होती है लाइट की जरूत होती है गरमाश की जरूत होती है देख सकते हैं मैं किस तरह से आपको लाई दिखाने की कोशिज कर रहा हूं दोस्तो चारों तरब आप देख सकते हैं खेत में बलब हजारों बलब लगा दिये गये हैं आपको मैं पूरा का पूरा लाई तस्तिरे दिखाने की कोशिज कर रहा हूं दोस्तो देख सकते हैं इस खेत में ये कौन सी फसल है आपको मैं पूरी-पूरी जानकरी देने की कोसिश करूँगा देख सकते हैं फसल किस तरह से उगई गई है और पूरा लाइट डाल दिया गया है यह पूरा मामला है मैं आपको पूरी पूरी लाइट तसीर दिखाने की कोशिश करूँगा दोस्तों देख सकते हैं जहाद तक आपकी नजर जा रही है यह तक पूरह का पूरह लाइट बलप जला दिया गया है यह किस तरह की खेती है कैसे उगई जाती है और किस की खेती है आईए पूरी जानकरी जानेंगे आपको इस वीडियो में बने रहे और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर करें दोस्तों यह किस टाइप की खेती है और क्यूं इसमें लगाई जाती है तो बलब ही बलब लगाये गए दोस्तों पूरा-पूरा आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर करें लाइक करें देख सकते हैं जहां तक आपकी नजर जाएगी वहां तक इस खेत में रात के लगबग एक बज़े हैं और एक बज़े से मैं आपको लाइक तस्य दिकाने की कोशिस कर रहा हूं दोस्तों देख सकते हैं इस खेती की अगर बात करें तो आप इस पौदे को देख सकते हैं आप पैचान के बताईएगा कमेंट करके बताईए कि कौन सी खेती है और कमेंट करके बताईए कि पहली बार अगर आपने देखा है कि खेत में हजार लगा दिया गया है लाको बलब पहले देखा है तो कमेंट कर जरूर बताएं आपने भी अपने खेत में बलब लगा है तो कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों देख सकते हैं किस तरह से पूरे खेत में LED बलब लगा दिया गए दोस्तों देख सकते हैं पूरा का पूरा लाइव नजा रहा मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूं दोस्तों इस वीडियो को जितना हो सके जितना सेर करें दोस्तों और ये कौन सी खेती है कमेंट करके जरू बताए कौन सा पौदा है दोस्तों ये जिसको इतनी गर्मा चाहिए इतनी लाइट चाहिए इतनी सेप्टी चाहिए